नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, गुड आफ्टरनून मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जय श्री कृष्णा। दोस्तों आपने देखा आज का पेपर दोस्तों जेवीएनएल जूनियर अकाउंटेंट का पेपर हुआ दोस्तों। मैं ये बताते हुए दोस्तों बड़ा हर्ष महसूस हो रहा, बहुत खुशी महसूस हो रही है दोस्तों आज के पेपर को लेकर। जैसे कि बच्चों के कमेंट देखे और मेरे पास जो पेपर अभी तक बच्चों ने भेजा, जो एनालिसिस करके भेजा कि कौन कौन से क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए दोस्तों, उनके बारे में बात करने जा रहा हूं दोस्तों। ओके, और लगभग बच्चों ने कहा कि साठ में से सर कम से कम बताया दोस्तों, बच्चों जो बता रहे हैं साठ में से दोस्तों कम से कम जो है पचास से ज्यादा प्रश्न जो है पचास, पचास तो मैक्सिमम माने तो पैंतालीस से पचास के बीच में प्रश्न मेरे पढ़ाई में से आया दोस्तों। तो ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों। मैं इसके लिए दोस्तों सभी विद्यार्थियों को तहे दिल से शुभकामनाएं देता हूं कि आपकी नौकरी सुनिश्चित हो मित्रों। दोस्तों मैं आज बहुत खुश हूं कि जो पिछले छह महीने से या आठ महीने से मेहनत करा था, उस मेहनत का आज बहुत अच्छा रिजल्ट निकला दोस्तों। आगामी दोस्तों तीस तारीख को एबीएसटी कॉलेज लेक्चरर का पेपर है, माता रानी की दुआ रही दोस्तों, उसका भी पेपर अच्छा जाएगा। छब्बीस तारीख को रीट का पेपर है, वो भी अच्छा जाएगा दोस्तों। सारे पेपर अच्छे जाए क्योंकि दिल से मेहनत करने से सब कुछ अपने को मिलता है। पेपर में क्या क्या पूछा गया दोस्तों बताऊं दोस्तों। एक क्वेश्चन बड़ा प्यारा था दोस्तों, ये C A A C A S costing accounting standard, cost accounting standard दोस्तों, यहां से एग्जाम में दोस्तों दो प्रश्न पूछे गए आज। एक तो पूछा गया था दोस्तों सी एस चौदह का संबंध है पॉल्यूशन कंट्रोल कॉस्ट से, ओके, और एक पूछा गया तेईस का संबंध है ओवरबर्डन रिमूवल कॉस्ट से। तो आपका चौदह और चौबीस ये दो प्रश्न आज के पेपर में पूछे गए दोस्तों। मैं बताऊं दोस्तों जनरली क्या होता है कि कई संस्थान है, कई टीचर ये पढ़ाते ही नहीं है, बताते ही नहीं है कि सी ए एस होता क्या है, यानी कॉस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते कौन है, कैसे जारी करते हैं, ये क्या काम करते हैं। बस दुनियादारी क्या करते हैं, ज्यादा ज्यादा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ा देते हैं या ऑडिटिंग स्टैंडर्ड पढ़ा देते हैं, स्टैंडर्ड ऑफ ऑडिट पढ़ा देते हैं। लेकिन जनरली दोस्तों C A S cost accounting standard कोई पढ़ाता ही नहीं दोस्तों। तो मेरे प्यारे साथियों ये लो तुम्हारे दो क्वेश्चन तो रेडी, ओके। फिर उसके बाद बच्चों ने जो मेरे को भेजा दोस्तों, जो बताया वो बता देता हूं दोस्तों। एक कहा दोस्तों रेशियो से, रेशियो से आपके फाइनेंशियल अकाउंटिंग में जो रेशियो टॉपिक था वहां से तीन प्रश्न एग्जाम में पूछे गए, जिसमें आपका क्विक रेशियो का पूछा, देखो कौन कौन सा, एक आपका क्विक रेशियो के बारे में पूछा गया प्रैक्टिकल पर्सन, और एक आपका नेट प्रॉफिट रेशियो के बारे में पूछा गया प्रश्न है, ओके मित्रों, और एक दोस्तों आपका उसके सॉरी ईपीएस अर्निंग पर शेयर से संबंधित प्रश्न पूछा गया। तो तीन प्रश्न रेशियो से पूछे गए, ओके ओके। इसके अलावा कॉस्टिंग में दोस्तों प्रोसेस अकाउंटिंग से प्रश्न बना है, प्रोसेस अकाउंटिंग, प्रोसेस कॉस्टिंग से, प्रोसेस कॉस्टिंग में से आपसे अबनॉर्मल गेन के बारे में पूछा गया, अबनॉर्मल गेन को लेकर प्रश्न पूछा गया कि अबनॉर्मल गेन की कैलकुलेशन कैसे होती है और अबनॉर्मल गेन को किससे राइट ऑफ करते हैं, राइट ऑफ करते हैं कॉस्टिंग पी एंड एल अकाउंट से। किससे करते हैं? कॉस्टिंग पी एंड एल अकाउंट से इसको राइट ऑफ किया जाता है। एक दोस्तों आपका standard of standard accounting standard, accounting standard चौदह के बारे में पूछा गया, जिसका संबंध है accounting for amalgamation, accounting for amalgamation संबंधित है आपका चौदह, ओके। एक दोस्तों आपका एटीजीजीसी राजनीतिक पार्टियों के द्वारा दिया जाने वाला चंदा, राजनीतिक पार्टियों के द्वारा दिया जाएगा चंदा, मैंने बहुत पढ़ा है, बहुत बता रखा दोस्तों। डिडक्शन के टॉपिक को तो इतना पढ़ा रखा दोस्तों, 80C से लेकर 80U तक की डिडक्शन मैंने खूब शानदार जानदार पढ़ा रखी है। तो एक प्रश्न वहां से आया, ओके। एक आया दोस्तों धारा, इनकम टैक्स की धारा 234 बी, माने एडवांस टैक्स के इंटरेस्ट पर। और दोस्तों मैंने आपको एडवांस टैक्स के बारे में बहुत बार बताया, एडवांस टैक्स क्या होता है, एडवांस टैक्स की 4 इंस्टॉलमेंट कब कब होती है, उस पर डिले हो जाता है तो इंटरेस्ट कैसे लगता है, पर मंथ के आधार पर इंटरेस्ट कैसे लगता है, ये सब मैंने बता रखा था, ओके। एक प्रश्न पूछा गया मेरे लाडलो, वरिष्ठ नागरिकों से संबंधित, वरिष्ठ नागरिकों के संबंध में कि वरिष्ठ नागरिकों को 3 लाख तक की छूट दी जाती है, यह प्रश्न पूछा गया, ओके। जीएसटी से, गुड्स एंड सर्विस टैक्स से 3 प्रश्न पूछे गए, लेकिन वो कौन से अभी तक मेरे को रिप्लाई नहीं आया, जैसे आएगा मैं बता दूंगा, ओके। एक पूछा गया था फाइनेंशियल मैनेजमेंट का उद्देश्य, वित्तीय प्रबंधन का उद्देश्य जो है मित्रों आपका, यह प्रश्न पूछा गया जब मैंने खूब करा रखा था आपको। एक पूछा गया था conversion cost, conversion cost, conversion cost, conversion cost यानी परिवर्तन से परिवर्तन लागत। दोस्तों आपको याद हो मैं पढ़ा रहा था कि जब फैक्ट्री कॉस्ट में से मटेरियल कॉस्ट घटा देते हैं तो आपकी परिवर्तनशील लागत बच जाती है। जब फैक्ट्री कॉस्ट में से मटेरियल की कॉस्ट हटा देते हैं तो दोस्तों आपकी परिवर्तनशील लागत आ जाती है। ये मैंने कई बार बता दिया था, ओके। एक आया था सबलेटिंग, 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 सबलेटिंग यानी उप किराया जो है वो कौन से हेड की इनकम है, तो ये अदर सोर्सेज की इनकम होती है। कौन से अदर सोर्सेज की इनकम होती है मित्रों, अदर सोर्सेज की इनकम होती है धारा 55 के अनुसार, ओके। एक प्रश्न था अधिकृत अंश पूंजी के लेकर, ऑथराइज शेयर कैपिटल के बारे में पूछा गया प्रश्न था, ऑथराइज शेयर कैपिटल को लेकर प्रश्न पूछा गया था। तो दोस्तों अभी तक मेरे को जो प्रश्न मिले ना, लगभग 222 प्रश्न मिले, 22 टाइप के प्रश्न मिले, और बच्चों ने मैसेज किया सर बहुत सारे आए, अब धीरे धीरे जैसे आएंगे बताता दूंगा, लेकिन बच्चों ने यह सूचना जरूर दी है सर 50 से ज्यादा प्रश्न एग्जाम में आए, लेकिन मैं 50 छोड़ देता हूं, 45 से ज्यादा प्रश्न अपने एग्जाम में आए होंगे, ओके। क्योंकि मैंने कहा था दोस्तों कि 80 या 90% पेपर मेरे पढ़ाई से आता है, पहले भी आया, आज भी आया और आगे भी आएगा दोस्तों, ओके। तो मित्रों आज अब मैं खुश हूं दोस्तों, आज का दिन दोस्तों बहुत अच्छा होगा, माता रानी की दुआ से दोस्तों जो सोचा था वो हुआ, बच्चों को अच्छी तैयारी कराई, बच्चों ने अच्छी तैयारी की। जो पार्ट आपका ए था मेरा कॉमर्स का, वो पार्ट मैंने बच्चों को गजब तरीके से करा दिया, शानदार तरीके से करा दिया। सुबह से टेंशन थी, सुबह से दोस्तों सब एक टेंशन रहती नहीं यार क्या होगा कैसे होगा पता नहीं दोस्तों, बट दोस्तों अब रिलैक्स हूं, माइंड रिलैक्स आ रहा। तो आगामी भर्ती परीक्षाओं में भी दोस्तों इसी प्रकार की तैयारी होती रहेगी। अब दोस्तों एक सपना है दोस्तों, अब एक सपना है एएसओ संगणक का। यह है दोस्तों सबसे धांसू सपना कि इस बार दोस्तों मैं वादा करता हूं 80% से भी ज्यादा बच्चे अपने ऐप से सिलेक्शन करा के रहूंगा दोस्तों। अगर सिलेक्शन नहीं तो दोस्तों पढ़ाना बंद, बाहर गया पढ़ाना सब कुछ खत्म, कोई मतलब नहीं है दोस्तों। इस प्रकार से आपको पेपर बनाएंगे और लगभग 90% से ज्यादा पेपर अपने नोट्स में से बनाएंगे दोस्तों। ये तो अच्छा ये तो बन जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं, ये मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं, ओके।
तो मेरे प्यारे साथियों, अब जितने भी गलत कमेंट करें ना कोई भी दोस्तों, तो एक बार कमेंट करके बताना, उनकी तो मैं हालत खराब कर दूंगा, क्योंकि दोस्तों अभी तो मैं सबूत और दूंगा, <laughs> अभी तो अभी तो आपको सबूत दूंगा दोस्तों, मैंने कहां कहां पर क्या पढ़ा रखा है। मैं सारे वीडियोज की कटिंग करूंगा, लेकिन अभी नहीं दोस्तों, चार पांच दिन बाद, क्योंकि अभी मैं थोड़ा काम में बिजी रहूंगा, रीट का एग्जाम है, कॉलेज लेक्चरर का पेपर है। लेकिन दोस्तों अब हमारा जो हमने पिछले नौ महीने से मेहनत की थी दोस्तों, जो पिछले नौ महीने से मेहनत की थी, उन सबके विथ प्रूफ आपको देंगे दोस्तों, क्लास नोट, वीडियो की क्लिप सब बताएंगे। देखो ये देखो ये प्रश्न आए और ऐसे ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे गए। ओके, ऑल द बेस्ट मेरे प्यारे साथियों, आपका सिलेक्शन हो। थैंक यू मित्रों, टेक केयर मित्रों, बाय बाय।